के लिए जो मेरे पे लांछन पे लांछन लगाई जाती हैं कि उनकी सासू माँ ससुर जी बहुत प्यार से रहते हैं, वो सारी फैमिली बहुत अच्छी है, मैं ही उस घर में आग डाल रही हूँ, पता नहीं क्या क्या जो भी बोलती हैं वो। तो ये जो मैं वीडियो लगाऊंगी ये खुद रेखा ने रिकॉर्ड की है।
sapnachoudhary ने अपने व्लॉग में कहा है कि उन्हें इन बातों से बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, साथ ही वो इस चीज़ से भी बहुत दुखी होती हैं कि लोग उनके नाम का इस्तेमाल किस तरीके से कर रहे हैं। उन्होंने अपनी हाल की वीडियो में अपनी जेठानी का नाम लिया है और साथ ही कहा है कि वो जो अपने वीडियो को वायरल करने के लिए उनके नाम का इस्तेमाल करती हैं और गलत तरीका जो इस यूज़ करती हैं, उनसे वो बहुत दुखी और परेशान हैं। उन्होंने लोगों को बताने के लिए और अपनी यूट्यूब फैमिली को ये दिखाने के लिए कि उनके बारे में क्या-क्या बातें वो कह रही हैं, अपनी वीडियो में एक क्लिप शेयर की है। हम उसमें देखते हैं कि उनकी जेठानी अपने सास ससुर के साथ बहुत ही बुरा बर्ताव कर रही हैं और सपना के बारे में भी बहुत उल्टा सीधा कह रही हैं।
माने तीसरा तुम्हारे मरवावेगी वो, जाओ वो चिंता मत करो। तीसरा नंबर प्रदीप सिंह को है, मरवाया उसने खुद ने पति अपने, जो राजवीर तो उसने मरवाया और राजवीर के संग मिलके उसने उसको मरवाया।
वीडियो में यहाँ तक कहा गया है कि sapnachoudhary ने ही अपने दोनों पति को मरवाया है।
ब्रेक डाउन की थी उसकी सांस की नली।
दोस्तों, इस औरत के वीडियो को आप बिल्कुल भी लाइक ना करें, शेयर ना करें, सपोर्ट ना करें। आप हम ये जानते हैं कि सपना किस दौर से गुजरी है। सपना की हर एक वीडियो में हमने उसकी फैमिली को देखा है, उसकी फैमिली के साथ होने वाले रिलेशनशिप को देखा है। हो सकता है हमसे कई चीज़ें छुपी हों, क्योंकि कैमरे के सामने ज़रूरी नहीं है इंसान अपनी असलियत दिखाए, तो हो सकता है हम ना जानते हों कैमरे के पीछे उनकी ज़िंदगी कैसी है। लेकिन एक औरत जो ऐसा दुख, जो पति का दुख है, हमें नहीं लगता कि कोई भी औरत ऐसा दुख अपने हाथों अपने नसीब में लिखवाना चाहेगी और एक बार नहीं दो दो बार ऐसा काम करेगी। तो दोस्तों, जो लोग ऐसे सोच के हैं, ऐसी मानसिकता के हैं, जो दूसरे का नाम लेकर अपनी वीडियो को वायरल करना चाहते हैं या फिर अपनी फैमिली के बिगड़ने में या अपने परिवार, अपने रिश्ते को बिगड़ने के लिए किसी और को दोष देना जानते हैं, हमें ऐसे लोगों को सपोर्ट नहीं करना है। क्योंकि दुनिया में जाहिर है एक औरत ही दूसरी औरत की दुश्मन होती है। लेकिन हम सपना के सपोर्ट में हैं, क्योंकि अगर सपना गलत भी है तो हम ये मानते हैं कि किसी भी तरीके से कोई भी औरत इतनी नहीं गिर सकती कि अपने आप को इस हालत में लेकर आए कि दो दो बार ऐसी चीज़ें करे। और कौन, कौन इंसान ऐसा चाहेगा? कोई औरत, कोई माँ, कोई पत्नी ऐसी चीज़ कभी चाह ही नहीं सकती।
तो इसलिए मैं तो यही कहना चाहूँगी दोस्तों कि इन वीडियो को आप बिल्कुल सपोर्ट ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें इग्नोर करें, क्योंकि ऐसी चीज़ें हम देखते हैं, उनके व्यूज़ बढ़ते हैं, इसलिए उनको और हिम्मत मिलती है कि वो उल्टा सीधा कहें। और अगर इनमें इतनी ही सच्चाई होती है तो ये क्यों अपने वीडियो में कमेंट ऑफ करके रखते हैं, क्यों नहीं ऑन करके रखते कि लोग अपनी बात कहें और ये जवाब दें? क्योंकि कहीं ना कहीं ये लोग गलत हैं। ये सिर्फ सपना के नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसे यूज़ कर रहे हैं और अपनी फैमिली को ख़राब होने के लिए उसको दोषी ठहरा रहे हैं। यदि कुछ भी उनमें सच्चाई है तो उन्हें ज़रूरी है कि अपनी कमेंट बॉक्स को ऑन करके रखें, ताकि जब लोग उनसे सवाल करते हैं, पूछते हैं, तो वो सही से उनका जवाब दे सकें। लेकिन वो ऐसा नहीं करते हैं। मैंने एक और वीडियो भी देखी है अलका की, उसमें भी मैंने यही चीज़ देखा है, उनके भी ज़्यादातर कमेंट्स जो हैं ऑफ रहते हैं। अगर सच में आप में इतनी सच्चाई है तो आप लोगों के सवालों से क्यों डरते हो? क्यों आप लोगों के सवालों का जवाब नहीं देना चाहते हो? आप एक औरत होके दूसरी औरत पर इतनी बड़ी बात कह रहे हो, इतना बड़ा आप उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हो और फिर आप बताना भी नहीं चाह रहे हो कि किस बिहाफ पे आप ये इल्ज़ाम लगा रहे हो। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगी कि जब हम कहते हैं हम सपना के दुख को समझते हैं, उसके दर्द को हम महसूस करते हैं, हम उसे सपोर्ट करना चाहते हैं, तो फिर हमें इस बात में भी उसे सपोर्ट करना चाहिए कि जो उसके हेटर्स हैं, जो उसकी बुराई करते हैं या फिर जो उसके खिलाफ बुरी बातें कह रहे हैं, हमें उनको भी इग्नोर करना ज़रूरी है, क्योंकि हम ही इनको आगे बढ़ाते हैं। जब हमारे ज़रिए ये व्यू इकट्ठे करते हैं, इनको इस चीज़ की नॉलेज हो जाती है कि हाँ, हमारी ऐसी बातें कहने से, ऐसी चीज़ें कहने से हमारे व्यूज़ बढ़ रहे हैं। तो हमें कहीं ना कहीं इस चीज़ को ध्यान में रखना चाहिए कि हम कोई ऐसी चीज़ ना करें जिससे कि इन हेटर्स को और भी ज़्यादा बढ़ावा मिले। और होंगे व्यूज़ तो होंगे क्योंकि लोग जानना चाह रहे हैं, लेकिन मैं तो सिर्फ इतना जानना चाहती हूँ और इतना कहना चाहती हूँ कि अगर सच में इनमें कोई सच्चाई है तो ये खुलकर सामने आए, खुलकर बोलें, अपना कमेंट सेक्शन जो है ऑन करके रखें। जब लोग इनसे सवाल करते हैं तो उसका जवाब दें, किसी के ऊपर ऐसे कीचड़ ना उछालें। वो ज़िंदगी के उस दौर से गुजर रही है जिससे हम हम सोच भी नहीं सकते हैं, लेकिन हमारी एक बात कहने से कि हम उसका दर्द समझते हैं, हम उसके साथ खड़े हैं, उसे बहुत तसल्ली मिलती है, वो बहुत सुकून फील करती है क्योंकि यूट्यूब फैमिली उसकी अपनी फैमिली जैसी है।